बिलो द बेल्ट बात करना, ये बातें चलती थी। जन्मदिन पर एक दूसरे को बधाई देना, आना जाना, नाता रिश्ता निभाना, ये तो परंपरा रही है। विपक्ष पक्ष में आ, हाउस में लोग डिबेट करते हैं, लेकिन बाहर अगर किसी मुद्दे पर इकट्ठा होना हो, आपको ध्यान होगा इसी गांधी मैदान में विशेष राज्य के दर्जा पर जदयू ने जितनी बड़ी रैली की और उतनी ही बड़ी रैली हम लोगों ने दिल्ली के रामलीला मैदान में की। तो इस इशू को तो पहली बार जहां जात की रैली होती थी, लाठी की रैली होती थी, लाठी में तेल पिला करके रैली होती थी, वहां nitish kumar पहली बार bihar के विकास के नाम पर रैली की। bihar का उत्थान कैसे होगा, डेवलपमेंट के नाम पर कभी रैली देखे हैं? क्योंकि जात के नाम पे तो उफान ला सकते हैं आप, विकास के नाम पे कैसे उफान लाइएगा? तो उन्होंने विकास के नाम पर उफान ला करके, और हमको याद है कि जब हम लोगों ने रामलीला मैदान में रैली की तो वहां के डीसीपी बोलने लगे, उनको पहले मजाक में लिए, अब बाद में जब रैली चल रही थी बोले जल्दी नहीं खत्म कीजिएगा, तो जो दिल्ली के भूगोल को जानते हैं बोले आईटीओ तक जाम हो गया, मेरा ट्रैफिक सिस्टम कोलैप्स कर गया। तो इतना बड़ी संख्या में लोगों का पार्टिसिपेशन, कितने लोग सिग्नेचर किए विशेष राज्य को दर्जा को लेकर के, तो पहली बार तो जनता के बीच में इस विषय को जदयू लेकर के गया है। और अभी भी परसों मैं था साथ मुख्यमंत्री जी के, जब भुवनेश्वर में हम लोग गए थे, ईस्ट जोन का प्रोग्राम था और अमित शाह जी जो होम मिनिस्टर हैं वो थे, और वहां पर भी उन्होंने पुरजोर तरीके से bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिले कि bihar एक बेस जो bihar का विकास का होना था वो नीतीश जी ने कर दिया। यहां से अगला जंप अगर मारना है bihar को तो bihar को स्पेशल पैकेज, स्पेशल कैटेगरी जो कहिए उसको, वो मिलना चाहिए।
हमारे साथ bihar सरकार के मंत्री नीरज जी भी हैं। नीरज जी, जो आज सड़कों पर जो जनसैलाब है, जो गांधी मैदान में nitish kumar का भाषण होगा, तो लगता है कि एक नई ऊर्जा के साथ जो आपके पार्टी के कार्यकर्ता हैं वो मिशन 220 की तैयारी करेंगे।
देखिए, हमारी पार्टी का सबसे महत्वपूर्ण पक्ष ये तबके के कार्यकर्ता है, तो ये कार्यकर्ता पार्टी के प्रतिबद्ध कार्यकर्ता है। तो मुख्यमंत्री जी के जन्मदिन के अवसर पर ये आय-, यह आयोजन एक संयोग है। एक उससे महत्वपूर्ण पक्ष है कि जब कार्यकर्ताओं का इतना बड़ा सम्मेलन हो रहा है तो अगर पार्टी जन सम्मेलन कर देती, जन रैली कर देती तो लोगों को एहसास होता। और मुद्दा क्या है, पंद्रह वर्ष, चौदह वर्षों का हमारा विकास की गाथा, जो हमने विकास किया है, जिसका मानक गांव है कि गांव के अंदर में कैसे सुख शांति हुआ, सड़कें बनी, विद्यालय बने, विभिन्न सामाजिक समूह के बच्चों को स्कॉलरशिप मिला, लालटेन अब गांव में मिलता नहीं है, बिजली जल रहा है, यही मानक है गांव का विकास। आज उसी गाथा की चर्चा होगी और bihar की जनता इसी पर अपना कार्यकर्ता अपना फीडबैक देंगे और कार्यकर्ताओं को संदेश दिया जाएगा।
जो लोग कहते थे कि जदयू के पास कार्यकर्ता नहीं है, कोई कैडर नहीं है, तो आज गांधी मैदान से उन लोगों को आप अपनी शक्ति भी दिखाएंगे।
जो लोग यह कहते थे उनको इस बात का एहसास होना चाहिए कि माननीय nitish kumar जी के नेतृत्व में जो पार्टी है जनता दल यू, कोई प्यार करे या घृणा करे, bihar की राजनीति में कोई इनकार नहीं कर सकता।
लगता है कि आज एक बड़ी शक्ति के रूप में और अपना शक्ति परीक्षण जो है गांधी मैदान से करके पूरे bihar के सभी राजनीतिक पार्टियों को, चाहे वो सहयोगी हों या विरोधी हों, उन्हें आप लोग मैसेज देंगे?
बिल्कुल, हमारी पार्टी जब कार्यक्रम कर रही है तो पार्टी अपना संदेश देगी। संदेश विकास की गाथा का होगा। समाज के सारे तबकों में बगैर तनाव पैदा किए जो हमारा विकास का मॉडल है उसकी चर्चा होगी और साथ ही साथ नजारा साफ होगा कि कैदी राज के चाहिए कि कानून का राज चाहिए।
एक सवाल और है, सड़कों पर अल्पसंख्यक समाज के लोग भी दिख रहे हैं, तो लगता है कि एनपीआर और एनआरसी के, आ, आ, के खिलाफ जो प्रस्ताव विधानसभा में लाया गया उसका यह नतीजा है?
देखिए, माननीय nitish kumar जी ने जो अल्पसंख्यक समुदाय खास करके इस्लाम धर्म मानने वाले लोगों के लिए जो काम किया है वह देश के अंदर एक नजीर है। तो हमारी पार्टी के प्रतिबद्ध कार्यकर्ता है। देखिए, आज विभिन्न जगहों पर हाईकोर्ट के मजार के पास जाकर देखिए कितनी बड़ी संख्या में अल्पसंख्यक समुदाय के हमारे साथी आए हैं। ये जो भ्रम पैदा करने की कोशिश वैसे लोग करते कर रहे थे जो सेकुलरिज्म के नाम पर धन संपत्ति संग्रह करते हैं, अल्पसंख्यक को एहसास नहीं है कि हम कब्रिस्तान घेरते हैं, वो मॉल घेरता है, तो कौन सेकुलर है? उनको एहसास है इस बात का।
तो बिल्कुल थोड़ी ही देर के बाद patna के ऐतिहासिक गांधी मैदान में जदयू की, जदयू का कार्यकर्ता सम्मेलन शुरू हो जाएगा। हालांकि इसे कार्यकर्ता सम्मेलन अब कहना ठीक नहीं होगा, क्योंकि जितने संख्या में लोग दिखाई दे रहे हैं, कहा जा सकता है कि एक बड़ी रैली और उस रैली की तैयारी पिछले कई दिनों से की जा रही थी। कल रात से ही लोगों के आने का सिलसिला शुरू हो चुका था और बस अब कुछ समय और रह गया है जब उस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री nitish kumar के साथ जनता दल यू के बाकी जितने नेता हैं वो वहां पहुंचेंगे और लोगों को संबोधित करेंगे। और ख़ास तौर पर चूंकि विधानसभा का चुनाव इसी वर्ष होना है तो इस कार्यकर्ता सम्मेलन के काफ़ी महत्व होंगे और अपने कार्यकर्ताओं में नई जोश डालेंगे nitish kumar और बताएंगे कि मिशन 220 में कैसे जाना है और किन बातों को मुख्य एजेंडा बना करके मैदान में उतरना है। जी।